को जल्दी ही बड़ी राहत मिल सकती है। जी हां, सूत्रों के मुताबिक सरकार मार्च दो हज़ार इक्कीस से पहले के प्रोजेक्ट्स पर कस्टम ड्यूटी समेत कई छूट पर विचार कर रही है। क्या है ये छूट और इसके मायने क्या है और इससे सेक्टर पर कैसा असर पड़ेगा, सारी की सारी डिटेल्स देखकर हमारे सहयोगी प्रकाश प्रियदर्शी हमारे साथ जुड़ गई हैं जुड़ गए हैं। प्रकाश, बताएं सोलर कंपनियों को सरकार से किस तरह की राहत की उम्मीद है?
देखिए, सोलर पावर जनरेट करने वाली कंपनियों को बड़ी राहत मिल सकती है। सूत्रों के हवाले से जो जानकारी हमें मिल रही है उसके हिसाब से सोलर पीवी सेल्स और सोलर पीवी मॉडल्स के इंपोर्ट में ये राहत दी जा सकती है, खासकर वैसे प्रोजेक्ट्स के लिए जो कि मार्च दो हज़ार इक्कीस से पहले अवार्ड कर दिए गए थे। तीन तरह के राहत देने पर विचार किया जा रहा है। पहला तो ये कि ऐसे प्रोजेक्ट्स जो कि कंपनियों को मार्च दो हज़ार इक्कीस से पहले हासिल हो गए थे उनके लिए ग्रैंडफादरिंग प्रोविजन लागू किया जा सकता है। मतलब ये कि बेसिक कस्टम ड्यूटी में ऐसे ऐसे इक्विपमेंट्स के इंपोर्ट पर छूट दी जा सकती है। जैसा कि आपको पता है कि मार्च दो हज़ार इक्कीस में सरकार ने इस बात की घोषणा की थी कि सोलर पीवी सेल्स के इंपोर्ट पर पच्चीस परसेंट का बेसिक कस्टम ड्यूटी और सोलर पीवी मॉडल्स के इंपोर्ट पर चालीस परसेंट का बेसिक कस्टम ड्यूटी जो है वो लगेगा। चीन से जो आयात है उसको हतोत्साहित करने के मकसद से इसकी घोषणा की गई थी, लेकिन अब कंपनियों को काफ़ी दिक्कत आ रही है क्योंकि सफिशिएंट इक्विपमेंट्स जो हैं इस वक्त डोमेस्टिक मार्केट में उपलब्ध नहीं है। जो दूसरी राहत जिस पर चर्चा चल रही है वो ये कि इन केस अगर ग्रैंडफादरिंग के प्रोविजन को वित्त मंत्रालय नहीं मानता है तो एक सेपरेट फंड बनाया जाए जिसके जरिए सोलर डेवलपर्स को कॉम्पनसेट किया जाए। तो तीसरी राहत जिस पर चर्चा चल रही है वो ये कि इक्विपमेंट्स के प्रोक्योरमेंट के लिए जो approved list of models and manufacturers होता है, जिसको कि एल एम एम लिस्ट बोलते हैं, आ, उसके प्रावधानों को रिलैक्स किया जाए और इस लिस्ट को कम से कम दो साल तक लागू न किया जाए, ताकि कंपनियों को इस बात की छूट मिल जाए कि वो जहां भी उनको सस्ता इक्विपमेंट मिले वो उसका इंपोर्ट कर पाएँ। इस पर भी विचार किया जा रहा है। Ministry of New and Renewable Energy ने वित्त मंत्रालय से संपर्क किया है कि कंपनियों को तुरंत राहत दी जाए ताकि ये जो प्रोजेक्ट्स हैं उस समय पर पूरा किया जा सके। इसके अलावा कंपनियों ने यह भी कहा है आ, कि क्योंकि जब basic custom duty solar P V cells और सोलर पीवी मॉडल्स पर लागू नहीं किए गए थे तब उन्होंने काफ़ी अग्रेसिव बिड किया था इन प्रोजेक्ट्स के लिए, लिहाजा कस्टम ड्यूटी लागू होने के बाद उनका जो कॉस्ट है वो काफ़ी बढ़ गया है, लिहाजा उनको तुरंत राहत देने की ज़रूरत है। ऐसे में वित्त मंत्रालय इस प्रस्ताव पर विचार कर रहा है और तुरंत ऐसे प्रोजेक्ट्स को राहत दी जा सकती है। और अगर राहत दी जाती है तो करीब करीब तीस गीगावाट कैपेसिटी के ऐसे प्रोजेक्ट्स हैं, सोलर पावर प्रोजेक्ट्स हैं, जिनको तुरंत राहत मिल सकती है।
बिल्कुल प्रकाश, आपका शुक्रिया ये सारी जानकारी हमें बताने के लिए। तो सोलर पावर प्रोजेक्ट्स को राहत देने की यहाँ पर तैयारी चल रही है और सोलर कंपनियों को एक बड़ी राहत जल्दी मिल सकती है। मार्च दो हज़ार इक्कीस से पहले ही के प्रोजेक्ट्स जो हैं उन पर कुछ हद तक की राहत की बातचीत चल रही है और इस पर सरकार का पूरा फोकस है। इस खबर से जुड़े सारे के सारे अपडेट्स भी हम तो आप तक पहुंचाते रहेंगे। सोलर पावर की तर्ज पर अगर देखें, वैसे तो एनर्जी, ग्रीन हाइड्रोजन, कई सारे थीम्स हैं नीरव जो कि काफ़ी हद तक प्ले आउट हो रहे हैं इन दिनों और इसके चलते कई सारे स्पेसेस, कई सारे स्टॉक्स भी हैं जो कि रडार में आ रहे हैं और इनके फ्यूचर जो है वो काफ़ी ज़्यादा अच्छा नज़र आ सकता है। ADani GREEN इनफैक्ट इस स्टॉक को अगर आप देखें एक बार करीब पाँच से छः परसेंट तक की बढ़त आज के सत्र में दिखा रहा है। ऑलमोस्ट दो हज़ार बत्तीस जो कि दिन के उच्चतम स्तर है, इन्हीं स्तरों के आसपास इस स्टॉक में इस वक्त कामकाज है।
या देखिए, ADani GREEN की अगर बात करूं तो ये एक स्टॉक ऐसा है जो you know बाकी सारे अदानी के जो स्टॉक्स हैं वो नेगेटिव दिखते हैं। ये एक स्टॉक ऐसा है जो अभी भी बाइंग जोन में है and there is a good possibility कि यहाँ से एक अपसाइड भी आ सकती है। अभी उसने अपना fifty day moving average break किया जो करीब करीब दो हज़ार के आसपास है और उसके बाद अब there is a good possibility अपना two hundred day moving average के पास में ये जा सकता है जो बाईस सौ के लेवल्स के पास में है। तो यहाँ से आप बाइंग ज़रूर कर सकते हैं। खाली एक चीज़ में ध्यान रखिएगा, इसकी बाइंग जो है वो आज के सेशन के क्लोज के पास करनी है और दो हज़ार के ऊपर बंद होता है उसके बाद ही करनी है। तो that will be a better sign, क्योंकि अपना फिफ्टी डे मूविंग एवरेज के ऊपर बंद होगा तो उसके बाद you know एक फॉलो अप बाइंग आएगी ये स्टॉक में। ऊपर में टारगेट रहेगा अराउंड इक्कीस सौ अस्सी का, तो वो टारगेट के लिए आप खरीदिए और नीचे में नाइनटीन एटी का स्टॉप लॉस रहेगा। और एक स्टॉक ऐसा है प्रॉपर।